यहाँ पे जियो ने एक new football world cup data pack launch किया हुआ है 222 रुपए का जिसमें आपको 50 GB तक data मिलता है जो जियो के normal data voucher plan आते हैं जिसमें आपको 15 रुपए में सिर्फ 1 GB data मिलता है उसके comparison में आप सोचिए अगर आप 15 रुपए का plan लेते हैं मैं यहाँ पे अपने phone में पहले calculator open कर लेत मानिए अगर 15 रुपए में 1 GB आता है अगर आपको 50 GB data चीए तो आपको 750 रुपए payment करने पड़ेंगे जबकि यहाँ पे अगर आप सिर्फ 222 रुपए का plan लेते हैं तो आपको 50 रुपए तक internet मिलेगा यहाँ पे आप देखे ना दूसरे plans देखे जैसे यहाँ पे अगर आ 41 रुपए 241 रुपए का रिचार्ज करवाते हैं जिसमें आपको सिर्फ 40 GB data मिलता है जो जियो का एक मतलब पहले का जो अल्टर plan है वो सारे plans के बारे में यहाँ पे डिस्क्राइब की गई है जैसे 301 रुपए का रिचार्ज करेंगे तो आपको 50 GB data मिलेगा जिसकी validity 30 दिन की होगी और वहाँ पे आपको जो नया offer plan है 222 रुपए में आपको यहाँ पे 30 दिनों के लिए 50 GB data मिल रहा है तो इस तरीके से आप देखिए यहाँ पे comparison करेंगे तो सबसे जो अभी beneficial plan है वो आपको यहाँ पे यह 222 रुपए वाला है 55 रुपए का अगर आप रिचार्ज कराएंगे तो सिर्फ 55 GB 55 GB data मिलता है और यहाँ पे 55 दिनों के पहले डिटी मिलती है तो अगर आपको डेटा की ज़्यादा जरूरत होती है तो आपको यह 222 रुपए वाला plan रिचार्ज करवा कर रख लेना चाहिए इक्स्ट्रा में भी मतलब कि अगर आप चाहें तो अप दो-चार बार भी रिचार्ज करवा सकते हैं और अप जब चाहें उसको एक्टिव करके और यूज कर सकते हैं अगर आप यह आप रिचार्ज कर भी लेते हैं यह 222 रुपए वाला तो आपके नंबर पे वो रिचार्ज प्लैन जो है वो जाकर क्यूं में एड रहेगा उसक के टाइम में सबसे अच्छा जो बेनिफीसल प्लैन है यह 222 रुपए वाला है आप इसको रिचार्ज करा सकते हैं मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा ठीक है तो यहाँ पर जीओ का यह जो निव रिचार्ज प्लैन है डेटा रिचार्ज प्लैन है यह आपके लिए बहुत ऐसी कुछ इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनलो को सब्सक्राइब कर सकते हैं